हेलो फ्रेंड्स मैं गाईतरी हाउ टू में आपका स्वागत करती हूँ और आज आपके साथ में शेर कर रही हूँ फिश फ्राई करी जिसे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है और इससे देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप वीडियो को फुल पाईतरी उसे भी ज़रूर वाच करिए चली शुरू करते हैं फिश फ्राई करी बनाना यहां पर मैंने यह हाफ केजी फिश लिया है जिसे मैंने हल्दी नमक और निम्बू में मैरिनेट करके रख दयाता आधे घंटी के लिए और इन्हें धो कर फ्राई कर लिया है हलका सा वन एंड हाफ टेबली स्पून ओईल लेना है गरम मसाले के पत्ते और फूल लेना है यहां दो पत्ते और थोड़े से फूल लिये मैंने यहां पर मैंने दो बड़ी साइस के प्याज लिये हैं जिसका मैंने पेस्ट तयार करा है यहां पर मैंने अद्रक लसन का पेस्ट लि यहांपर तीसपून लाल मिची पाउडर लिया है हाफ टीसपून हल्दी पाउडर और वन एंद हाफ टीसपून धनिया पाउडर लिया है टेस्क के कॉर्डिंग नमक लेना है चली शुरू करते हैं फिस्ष फ्राई करी बनाना सबसे पहले मैंने गेस के उपर कढ़ाई अब प्याज का पेस्ट जो तयार करा था उसे डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे और अब लसन और अद्रक का पेस्ट डालेंगे अच्छे से mix करके टेस्ट के कोईइंग थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि लसन अद्रक का पेस्ट और प्याज अच्छे से भुन जाए फिश में मेरिनेट करते समय नमक डाल दिया था मैंने इसी लिया में यसी में मसाली के साफ़ से ही नमक डालना है इसमें गरम मसाला पाउडर डाला है मैंने इसमें और जो गीला गरम मसाला था उसे डाला है यह सभी को अच्छे से मिक्स करना है और जो सुखे मसाले लाल मीची पाउडर हल्दी पाउडर धन्या पाउडर ले था इसे भी हम डाल देंगे इसमें सब भी को mix करके जरूरत किसार्फ से पानी डालेंगे मसाले को पछनी के लिए यहां पर मैं half q Patchory पानी डालूंगी और मसाले को एक दो मिट तक पाकाएंगे अच्छे से यहां पर मसाले को एक मिट हो चुका है पकते हुए तो मैं इसमें gravy के लिए पानी डाल देती हूं यह optionally है आप चाहो तो ढालो, नहीं तो इसकिप कर सकते हूँ इसे और इसमें अब हम फिश, डाल देंगे और दस मिट तक पकाएंगे हम इसे में धक देती हूँ यहाँ पर मैंने फिश डाल दी है और इसे धक के पकाऊंगे 10 मिट तक में यहां पर फिश को 10 मिट हो चुके हैं पकते हैं और यह काफी अच्छे से पक चुकी है तो मैं गेस आफ कर देती हूं और आपको मेरी यह फिश फ्राइ करी की रेसिपी कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा पहली ब बाइ